धनबाद के गोविंदपुर बोरियो में आदिवासी युवती पार्वती मुर्मू की हत्या से आक्रोशित लोगों ने टुंडी गोविंदपुर रोड पर प्रदर्शन किया। आक्रोशित लोग शव को लेकर मुख्य आरोपी को गिरफ्तार करने की मांग पर अड़े रहे। सड़क जाम से यातायात प्रभावित रहा। वहीं भाजपा से विधायक सांसद डुल्लू महतो ने मामले में प्रशासन को दोषी ठहराते हुए अपराधियों को कड़ी से कड़ी सजा देने की मांग की। ग्रामीणों का कहना है कि बड़े पैमाने से अवैध शराब की बिक्री के कारण युवती की जान गई है। एक डेढ़ साल से लगभग करीब काफी पैमाने पर लोग शराब सेवन करने के लिए इस बस्ती में आते जाते हैं। डी एस पी ने जाम स्थल पर पहुंचकर कड़ी कार्रवाई का आश्वासन दिया। इसके बाद ग्रामीणों ने सड़क से जाम हटाया और फिर यातायात बहाल हुई।
सवाल ही गलत है। मैं सवाल इसलिए गलत कहूंगी, यहाँ सरकार कहाँ आई? सरकार तो अपना चल रही है, चला रही है, योजना चला रही है। आज जो हम लोग सरकार के विरुद्ध नहीं, आज हमारे बहू बेटी की सुरक्षा के खिलाफ, हमारे बहू बेटियों के साथ जो घटनाएं घटी है वो नहीं घटना चाहिए। आज हम लोग सड़क पे बैठे हैं, क्यों बैठे?
देखिए, ये बहुत दुखद घटना है। मतलब ये हम कह सकते हैं कि इस राज्य में कई किस प्रकार से घटना घट चुकी है। जो बोरियो बस्ती है, आदिवासी के बहुबुल गांव है, लक्ष्मी लक्ष्मी मुर्मू ना, पार्वती मुर्मू पार्वती मुर्मू के साथ जिस तरह से घटना घटी है।
घटना है, ये हमारे पंचायत का घटना है। बहुत दुख का बात है आज कि हमारी पंचायत का वो बेटी का जो है कि हत्या कर दिया गया है। बहुत बेरहमी से उनका इनका जो स्थिति हम लोग देख के खुद मेरा आंखों से आंसू आता है। बोलने का मेरे पास समर्थ नहीं है कि इस प्रकार से इनके साथ दरिंदगी किया गया है। इनका गला घोट घोट के इनको जो है कि मार दिया गया है। इस प्रकार से सोच सकते हो, आज हमारे महिला बेटी आज हमारे घर में जब महसूस नहीं है।
कर करके और जो नियम नियम संगत जो विधि संगत सम्मत जो कार्रवाई है उस पर यह मैंने जितना जल्दी से जल्दी हो वो किया जाए, यही मांग थी और इसी बात पे वार्ता हुई है।
आप लोगों ने इस बात को मान लिया?
बिल्कुल मानना ही है, यही हमारा मुख्य रूप से काम है।
सवाल ही गलत।
और इसी मामले पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं संवाददाता गोवर्धन रजक। गोवर्धन, क्या है पूरा मामला?
जी प्रिया, ऐसा है कि कल ये शाम की घटना है।
हम्म
पार्वती मुर्मू की जो हत्या हुई थी वो ग्रामीणों का आशंका थी कि हत्या का सबसे बड़ी पहल है करने का मुख्य आरोपी का कारण रहा होगा कि पहले उन्होंने दुष्कर्म किया, फिर उनका आत्महत्या वो हत्या किया।
हम्म
उसी पर जब पुलिस प्रशासन को फोन की करके उन लोग बुलाए, फिर लड़की भी एक सौ बारह पर डायल की, की थी दो बार, लेकिन पुलिस का कहना है कि डायल जो है उनका पहुंचा नहीं सही जगह पे, जिसके कारण उस, उनको सहायता नहीं मिल पाया है।
हम्म
इस पर सबसे ज्यादा तो जनप्रतिनिधि भी आक्रोशित थे। सांसद ढोलू महतो ने भी इस पर चिंता जाहिर की कि इस तरह का जो मामले हैं आए दिन घटना होते रहता है, लेकिन सरकार के सारा निशाना वो मामले को लेके विशेष करके बोले कि जब एक सौ बारह पे डायल हुआ तो कुछ
हम्म सड़क जाम किया गया गोवर्धन, महिला भी थी पुरुष भी थे, तस्वीरों में नजर आ रहे हैं, क्या कुछ मांगे उनकी रही है?
विशेष मांगे थी कि जो मुख्य आरोपी है वो उसको पकड़ के पुलिस जो उनको सजा मिलनी चाहिए वो सजा दिलवाने का काम करे।
हम्म
प्लस जो मुआवजे की बात है, जो सरकार के द्वारा मुआवजा मिलता हो वो मुआवजा मुहैया करवाए। जी
गोवर्धन, क्या इस मामले पर एफ I R दर्ज हुई है?
बिल्कुल हुई है प्रिया, लेकिन अब देखिए कि पुलिस क्या कार्रवाई करती है। पुलिस ये इस मामले को जब ग्रामीण अड़े रहे सड़क को जाम करके, तो उस पर आश्वासन दिया गया कि सात दिनों के अंदर ये केस केस को पूरा पूरी तरह जनता के बीच में लाएंगे और मुख्य आरोपी को पकड़ा जाएगा।
हम्म
जी
गोवर्धन, जिस घर की ये बेटी थी, क्या परिवार वालों को किसी पर शक है?
ये तो जानकारी प्राप्त नहीं हुई प्रिया।
हम्म
फिर अब देखिए कि क्या होता है इस, इस मामले में। परिवार से कुछ बात नहीं हो सका, लेकिन पड़ोसियों का कहना है कि वहाँ पे अवैध शराब बड़ी पैमाने से बेचा जाता है। करीब डेढ़ साल से लगभग ये लगातार देखा जा रहा है कि वहाँ पे अवैध शराब की कारोबार चलती जा रही है और जिसके कारण उस बच्ची की मौत हो, मौत हुई है। जी।
गोवर्धन, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो बड़ी खबर धनबाद से आ रही है, बता दें कि अवैध शराब को बंद करने को लेकर बड़ी संख्या में महिला पुरुष सड़क पर उतर गए, क्योंकि उन लोगों का कहना है कि कहीं ना कहीं ये मुख्य शराब की वजह ही रही है जो कि एक मासूम को अपनी जान गंवानी पड़ी। अनुमान जताया जा रहा है कि शायद पहले उस बच्ची का दुष्कर्म किया गया, उसके बाद उसकी हत्या कर दी गई। इस मामले पर लेकर सड़क पर लोग उतर आए, जमकर प्रदर्शन कर रहे थे, यातायात बाधित रहा। हालांकि फिर पुलिस प्रशासन पहुंची, आश्वासन दिया गया, सांसद भी घटनास्थल पर पहुंचे और किसी तरह मामले को शांत करवाया गया।